नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा UP triple S C I T I instructor ये हमारा दूसरा प्रैक्टिस सेट है। तो जिन्होंने पहला प्रैक्टिस सेट नहीं देखा है वो लोग जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, वहाँ पर हमने लिंक दिया है। ठीक, तो देखिए ये जो हमारा प्रैक्टिस सेट है ये हमारा यूथ कंपटीशन टाइम की तरफ से जो बुक निकला है यूपी ट्रिपल एस सी 2022 का लेटेस्ट में, उसी का ही हमारा दूसरा प्रैक्टिस सेट है। अगर आप लोग उस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो देखिए हमारा जो दूसरा प्रैक्टिस सेट है इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पर कहा गया है कि identify the correct tense in the following sentence. Sentence क्या है कि he said that he was going to eat it, यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि ये किस टेंस में दिया गया है यह आपको बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो टेंस है यहाँ पर इसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है वाज आ रहा है, वाज आ रहा है मतलब ये था, था मतलब हमारा कि पास्ट में चला गया, तो यहाँ पर प्रेजेंट वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो पहला और तीसरा यहाँ पर ए और सी वाला गलत हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है इज गोइंग, इज गोइंग मतलब ये होता है हमारा कंटिन्यूअस को बताता है, तो यहाँ पर पास्ट कंटिन्यूअस यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तो बी वाला हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। अब देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है द प्लूरल ऑफ ब्यूरो, यानी कि जो ब्यूरो है इसका जो बहुवचन क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर जो दूसरा यहाँ पर है कि ब्यूरो का जो प्लूरल है, तो ब्यूरो का प्लूरल होता है हमारा ब्यूरेक्स, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर टू का सी हो जाएगा। ठीक, तो ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कर है which of the following sentences in the present perfect continuous tense. तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें प्रेजेंट की बात अगर करेगा तो प्रेजेंट में देखिए आपका ये कौन सा है, वाज आ गया है यहाँ पर पहले वाले में, तो ए वाला आपका गलत हो जाएगा। ठीक, इसके बाद यहाँ पर आ गया है ये विल आ गया, तो हमारा ये फ्यूचर में चला गया। अब बचा हमारा क्या, बचा हमारा बी और सी वाला। अब बी और सी में कोई एक हमारा सही होगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर कह रहा है परफेक्ट कंटिन्यूअस। जब परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात करेगा तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा, हैज बीन, हैव बीन, ये सब आएगा, हैड बीन नहीं आता है हमारा। तो यहाँ पर हमारा सी वाला भी गलत हो गया, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि I have been making cakes. तो ये हमारा है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। ठीक, अब इसके बाद यहाँ पर चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा चौथा कि identify the correctly punctuated sentence from the following option. तो यानी कि जो यहाँ पर पंक्चुएशन जो सही तरीके से किया गया है वही आपको ऑप्शन चूज करना है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा पंक्चुएशन। यहाँ पर है कि while I was cooking the baby her brother and the cat were sleeping. तो यहाँ पर देखिए व्हाइल के बाद यहाँ पर आपका कामा नहीं आना चाहिए, तो व्हाइल के बाद कामा आ रहा है तो ये आपका नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा गलत हो गया, ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा यहाँ पर है कि while I was cooking the baby her brother and the cat were sleeping. अब यहाँ पर देखेंगे पंक्चुएशन में, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये आपका भी गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुकिंग द बेबी यह हो जाएगा, while I was cooking the baby, तो ये आपका गलत हो जाएगा। कोई बेबी की थोड़ी, बेबी को कोई थोड़ी पकाता है, तो यहाँ पर ये आपका बी वाला भी गलत होगा। तीसरे यहाँ पर है कि while I was cooking the baby, तो ये भी बेबी को कोई थोड़ी पकाता है, तो आई वाज कुकिंग यानी कि जब हम खाना पका रहे थे, यहाँ पर ये हो जाएगा baby her brother and the cat were sleeping, तो ये हो जाएगा आपका correct answer option number D वाला। तो डी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक, कि while I was cooking the baby her brother and the cat were sleeping, ठीक। तो ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, अब यहाँ पर हमारा पांचवा क्वेश्चन है कि punctuate the following sentences correctly. तो इसमें आपको जो करेक्टली सेंटेंस है पंक्चुएटेड के माध्यम से, तो वही आपको बताना है। यहाँ पर है कि I like all things good and bad, beautiful and early dark and bright. तो यहाँ पर देखिए क्या होना चाहिए कि I like all things good and bad, यहाँ पर ये हो गया बैड हो जाएगा, तो यहाँ पर एक कामा लग जाएगा आपका, ठीक। अब इसके बाद दूसरा क्या हो जाएगा, ब्यूटीफुल, इसके बाद and early dark and bright, और इसके बाद यहाँ पर आपका फुल स्टॉप आ जाएगा, ठीक। और अर्ली के बाद यहाँ पर आपका कामा लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए I like all things good and bad, इसके बाद कामा ब्यूटीफुल एंड अर्ली, फिर इसके बाद कामा लगेगा डार्क एंड ब्राइट। तो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, ऐसा ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। तो फाइव का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ठीक। अब देखिए यहाँ पर हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा छठा, छठा क्वेश्चन यहाँ पर कहा गया है कि क्यू आर कोड का संक्षिप्त रूप क्या होता है। तो देखिए जो क्यू आर कोड का जो संक्षिप्त रूप हो, क्यू आर कोड का संक्षिप्त रूप है तो किसका, यानी कि क्यू आर कोड का आपको यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है। तो देखिए क्यू आर कोड का जो फुल फॉर्म होता है वो रहता है हमारा क्विक रिस्पांस। तो quick response option number भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। देखिए यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है कि ईमेल संदेशों को, को स्टोरेज एरिया को क्या कहते हैं। तो ईमेल जो भी होते हैं उसके स्टोरेज एरिया को हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए ईमेल संदेशों के स्टोरेज एरिया को हम लोग बोलते हैं मेल बॉक्स, ठीक। तो यहाँ पर मेल बॉक्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेल बॉक्स। तो सातवें का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि मेल बॉक्स में किसी के द्वारा भेजे गए मेल को इनबॉक्स में जाकर हम लोग प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर आठवां क्वेश्चन है कि ईमेल का आविष्कार किसने किया था। तो देखिए ईमेल का आविष्कार जिसने किया था उनका नाम है कि वी ए शिवा अय्यादुरई, ठीक। तो ईमेल की खोज मूल रूप से अमेरिका में रहने वाले जो भारतीय शिवा अय्यादुरई हैं इन्होंने ही किया था, ठीक। जब उन्होंने यह आविष्कार किया था तब वे चौदह साल के थे। शिवा का जो जन्म हुआ था यह महाराष्ट्र मुंबई के एक तमिल परिवार में हुआ था, ठीक। उन्नीस सौ बयासी में अमेरिकी सरकार ने उन्हें ईमेल सिस्टम के जनक के तौर पर मान्यता दी और ईमेल पर कॉपीराइट प्रदान किया, ठीक। ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर नौवां क्वेश्चन है कि मोबाइल के जरिए जन धनराशि के स्थानांतरण को क्या कहते हैं। तो देखिए मोबाइल के जरिए धनराशि के स्थानांतरण को हम लोग बोलते हैं I am P S. तो I am P S यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि तत्काल भुगतान सेवा, यानी कि इमीडिएट पेमेंट सर्विस, इसी को हम लोग बोलते हैं। तो I am P S हो जाएगा, ठीक। इसी का ये मोबाइल के जरिए धनराशि के स्थानांतरण को I am P S यानी कि इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ठीक। ये होता है हमारा एम पी एस का फुल फॉर्म। अब देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है, कह रहा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से नहीं किया जा सकता है। तो देखिए जो काम इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से नहीं किया जा सकता है वो देखिए क्या रहता है कि खाते से नगद निकालना हम लोग इंटरनेट बैंकिंग से नहीं कर सकते हैं, बाकी सारा काम हम लोग इंटरनेट से कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आपको ऋण लेना है, ऋण लेने के लिए आप आवेदन भी ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। खाते का अगर विवरण देखना तो भी आप अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। अगर हाल ही के कार्य का विवरण देखना चाहते हैं तो भी आप ये कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग खाते से नगद निकालना चाहते हैं तो खाता निकाल से नगद निकालने के लिए या तो आप अपने बैंक पर जाइए या तो फिर आप एटीएम पे जाइए, तभी आपका नगद पैसा निकलेगा, अन्यथा आपका डिजिटली रूप से पैसे का स्थानांतरण बस होता है, निकलता नहीं है। तो यहाँ पर टेन का क्या आंसर हो जाएगा, बी वाला, ठीक। अब देखिए यहाँ पर ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउजर नहीं है। देखिए जो वेब ब्राउजर नहीं है वही आपको बताना है। तो देखिए क्रोम क्या है हमारा, ये एक प्रकार का समझ एप्लीकेशन है, समझ सकते हैं, ये है हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। फायरफॉक्स भी, सफारी, ये सब जो लिनक्स है ये हमारा वेब ब्राउजर नहीं है। बाकी क्रोम जो है हमारा वेब ब्राउजर है, फायरफॉक्स और सफारी ये भी सब हमारे क्या हैं, वेब ब्राउजर हैं, जबकि लिनक्स हमारा वेब ब्राउजर नहीं है। यहाँ पर ग्यारह का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2016 में निम्नलिखित फार्मूला का क्या परिणाम आता है। तो एम एस एक्सेल 2016 में जो फार्मूला का परिणाम आता है, ये देखिए यहाँ पर जो आर्डर दिया गया है, ये आर्डर आता है हमारा कि ये आता है हमारा दस, तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा दस, ठीक। फार्मूला परिणाम दस आएगा क्योंकि मिनिमम जो एम आई एन सबसे छोटी संख्या को प्रदर्शित करता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो दिया गया है मिनिमम, तो मिनिमम जो होता है ये हमारा बताता है सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो दस, ठीक। मैक्सिमम की बात करता है एम एक्स मतलब पचास हो जाता था, तो मिनिमम की बात यहाँ पर किया तो मिनिमम हमारा दस हो जाएगा। Correct answer option number C. अब देखिए यहाँ पर तेरह नंबर का क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में टेक्स्ट का डिफ़ॉल्ट संरेखण क्या है। तो देखिए एम एस एक्सेल में टेक्स्ट का जो डिफ़ॉल्ट संरेखण होता है ये रहता है हमारा बाएँ तरफ, ठीक। तो एम एस एक्सेल में नंबर का जो डिफ़ॉल्ट संरेखण रहता है वह दाएँ तथा जो टेक्स्ट का डिफ़ॉल्ट संरेखण होता है वह हमारा बाएँ तरफ होता है। तो टेक्स्ट का अगर डिफ़ॉल्ट संरेखण की बात करेगा तो हमारा बाएँ आता है, लेकिन अगर एम एस एक्सेल में नंबर का डिफ़ॉल्ट संरेखण कहेगा तो ये हमारा दाएँ तरफ आता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर चौदह नंबर का क्वेश्चन है कि जब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 लॉन्च किया गया है तो निम्न में से कौन सा टैब डिफ़ॉल्ट के रूप में सक्रिय होता है। तो देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में लॉन्च हुआ था उसमें जो टैब डिफ़ॉल्ट के रूप में सक्रिय रहता है वो हमारा रहता है होम पेज। तो चौदह के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा होम। और देखिए इसमें क्या होता है कि बहुत अधिक डेटा के साथ कार्य किया जा सकता है और इसमें डिफ़ॉल्ट रूप में होम टैब होता है, ठीक। देखिए यहाँ पर है हमारा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन कि सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को पूर्णतः बड़े अक्षरों में परिवर्तित करने के लिए आप चेंज केस बटन को क्लिक करेंगे और फिर क्या क्लिक करेंगे। तो इसके बाद देखिए हमें क्लिक करना पड़ेगा अपर केस। तो यहाँ पर पंद्रह का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा कि सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को पूर्णतः बड़े अक्षरों में परिवर्तित करने के लिए चेंज केस बटन को क्लिक करने के बाद अपर केस बटन पर क्लिक करना होता है, ठीक। तो अपर केस बटन पे इसके बाद हम लोग क्लिक करते हैं तो पंद्रह के यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि फाइल खोलने के लिए शॉर्टकट की क्या है। तो देखिए फाइल खोलने के लिए जो हम लोग शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं वो हमारा है कि कंट्रोल प्लस ओ से हमारा क्या होता है ओपन। फाइल को अगर ओपन करना है, खोलना है तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल प्लस ओ अगर दबाएंगे तो हमारा फाइल खुल जाएगा, ठीक। तो कंप्यूटर में किसी फाइल को ओपन करने के लिए हम लोग जो शॉर्टकट की प्रयोग करते हैं वो हमारा कंट्रोल प्लस ओ रहता है। अब देखिए यहाँ पर सत्रह नंबर का क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक उदाहरण है किसका। तो देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक उदाहरण होता है ये है हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यहाँ पर सत्रह का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है कि कंप्यूटर पर सेव की गई फाइल को फाइंड और लोड करने के लिए निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए कंप्यूटर पर सेव की गई फाइल को फाइंड करना और लोड करने के लिए हम लोग जो विकल्प यूज करते हैं वो हमारा विकल्प रहता है ये ओपन कमांड को हम लोग सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं, ठीक। तो ओपन कमांड को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर इसका अट्ठारह का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि टास्क बार टास्क बार जो होता है वह डिफ़ॉल्ट रूप से डेस्कटॉप के किस भाग पर स्थित होता है? तो देखिए जो टास्क बार होता है यह डिफ़ॉल्ट रूप से डेस्कटॉप के कहाँ पर स्थित होता है? ये हमारा रहता है तल, यानी कि बॉटम में स्थित होता है। तो बॉटम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो बॉटम वाला आंसर यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा तेईस सॉरी बीस नंबर का क्वेश्चन कि विंडो के किस हिस्से में फॉरवर्ड और बैकवर्ड बटन होते हैं। तो देखिए विंडो के जिस हिस्से में फॉरवर्ड और बैकवर्ड बटन होते हैं वो हमारा बटन किस तरफ रहता है? वो रहता है एड्रेस बार में। एड्रेस बार यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, एड्रेस बार। देखिए विंडोज के एड्रेस बार में फॉरवर्ड और बैकवर्ड बटन होते हैं जिसके माध्यम से अगले पेज तथा पिछले पेज को हम लोग देख सकते हैं, ठीक। तो बीस के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस किस्म के प्रचालन तंत्र में कई प्रयोक्ता एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं। तो देखिए अगर एक समय में एक साथ कई लोग अगर कार्य कर एक साथ कार्य करते हैं, एक समय में एक साथ कार्य करते हैं, वो भी कई लोग कार्य करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कई लोग कार्य करने की बात यहाँ पर की गई है। तो यहाँ पर जब ज़्यादा लोगों की कार्य करने की बात की जाएगी तो वहाँ पर हमारा होता है मल्टी यूजर प्रचालन तंत्र। तो मल्टी यूजर प्रचालन तंत्र यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो इक्कीस के यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम एक समय में एक से अधिक उपयोगकर्ता को कार्य करने की अनुमति देता है और ये ऑपरेटिंग सिस्टम सभी उपयोगकर्ताओं के मध्य संतुलन बनाए रखता है, ठीक। ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर बीस नंबर का क्वेश्चन है कि ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रकार का कौन सा सॉफ्टवेयर है। तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है ये हमारा रहता है एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक। तो बाईस के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो अन्य सॉफ्टवेयर को किसी सिस्टम पर कार्य करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रदान करता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर तेईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क लैन से बड़ा है लेकिन वैन से छोटा है। तो देखिए यहाँ पर ये होगा, यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर तेईस का, तेईस के यहाँ पर हो जाएगा आपका बी एम ए एन। अब यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात है यहाँ पर लैन, लैन मतलब होता है आपका L A N, local area network. WAN मतलब होता है W A N, wide area network. इन दोनों से यहाँ पर तुलना किया गया है कि कौन सा नेटवर्क जो लैन से बड़ा होता है, यानी कि इससे तो बड़ा होगा, ठीक, इससे बड़ा होना चाहिए, और जो वैन है इससे छोटा होना चाहिए, यानी कि इसके मध्य में कौन सा आएगा, तो इसके मध्य में आता है हमारा एम ए एन। कौन आएगा, एम ए एन वाला आएगा। अब देखिए ये हो गया, ठीक। अब एम ए एन कहाँ पर यूज करते हैं, तो देखिए जब लोकल एरिया में नेटवर्क करेंगे तो लोकल, यहाँ पर लोकल एरिया नेटवर्क होगा। जब हम लोग बड़े क्षेत्र में करते हैं तो वाइड एरिया नेटवर्क होता है। और जब हम लोग एम ए एन नेटवर्क का यूज करते हैं वह एक शहर से दूसरे शहर में स्थित भिन्न कंप्यूटरों को जोड़ा जाता है, तो एम ए एन दो या दो से अधिक लोकल एरिया को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक। तो यहाँ पर एम ए एन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है हमारा 24 नंबर का क्वेश्चन है कि ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर जो ओ सी आर है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर किसका उदाहरण होता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर होता है ये हमारा है इनपुट डिवाइस का, ठीक। तो इनपुट डिवाइस यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी वाला करेक्ट हो जाएगा, 24 का बी। अब देखिए यहाँ पर 25 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है यहाँ पर कि कंप्यूटर में डेटा का किस रूप में भंडारण होता है। तो देखिए कंप्यूटर में जो डाटा का भंडारण होता है यह होता है हमारा बाइनरी के रूप में, तो बाइनरी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा बाइनरी के रूप में। अब देखिए यहाँ पर है 26 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा निवारक उपकरणों का सिद्धांत व व्याख्या युग में सही नहीं है। तो देखिए जो निवारक उपकरणों का सिद्धांत व व्याख्या युग में सही नहीं है वो है हमारा कि चतुर्थ सिद्धांत पूर्व, पूर्वाकलन एवं मूल्यांकन की महत्ता, ठीक। यहाँ पर आपका 26 का डी आंसर करेक्ट होगा। 27 नंबर का क्वेश्चन है कि सिर की सुरक्षा कैसे की जाती है। तो देखिए जो हमें सिर की सुरक्षा करनी रहती है वह हम लोग हेलमेट के द्वारा करते हैं। हेलमेट पहनकर हम लोग अपने सर की सुरक्षा कर सकते हैं। चश्मे द्वारा आंख की सुरक्षा कर सकते हैं, मास्क द्वारा ये तो आप जान ही रहे हैं, दस्ताने द्वारा हाथ की सुरक्षा की जाती है। तो हेलमेट द्वारा हम लोग सिर की सुरक्षा करते हैं। अब देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है कि कार्य के लिए असुरक्षित दशा इनमें से कौन सी है। तो देखिए कार्य करने के लिए जो असुरक्षित जो दशा है वही आपको इसमें बताना है। तो देखिए जो असुरक्षित दशा, जैसे कि अगर आपका फर्श तेलीय है तो आपके लिए वो दुर्घटना का कारण बन सकती है, क्योंकि अगर वो सतह आप जहाँ पे कार्य कर रहे हैं अगर उस पर तेल है तो आपका पैर भी फिसल के आप दुर्घटनाग्रस्त हो सकते हैं। इसलिए क्या है कि असुरक्षित दशा कौन सी है कार्य करने की, तो तेलीय फर्श। अच्छा प्रकाश होना मतलब काफ़ी अच्छी बात है, प्रकाश अच्छा रहेगा तभी आप लोग अच्छे से मशीन पर वर्क कर पाएंगे। उपयुक्त औजार होना चाहिए, तो किसी कार्य को करने के लिए एक स्पेशल औजार की ज़रूरत पड़ती है, तो उस औजार का होना जरूरी है। उपयुक्त वातायन ये भी आपका जरूरी है, लेकिन तेलीय फर्श ये आपके लिए दुर्घटना का कारण बन सकती है, इसलिए हमारा असुरक्षित दशा का कारण है, ठीक। अब देखिए 29 नंबर का क्वेश्चन है कि व्यावसायिक बीमारियां व्यक्ति को खास वातावरण डट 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 कार्य करने की से होती है। तो देखिए जो व्यावसायिक बीमारियां होती हैं व्यक्ति को कौन से वातावरण में कार्य करने की, यहाँ पर देखिए जो दिया गया है यहाँ पर होगा कि अधिक। देखिए व्यावसायिक जो बीमारियां होती हैं व्यक्ति को खास वातावरण अधिक कार्य करने से होती है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर 30 नंबर क्वेश्चन है कि किसके कारण व्यावसायिक बीमारियां होती हैं। तो देखिए जो व्यावसायिक बीमारियाँ जो होती हैं ये ज़्यादातर होता है कार्यस्थल वातावरण के कारण, ठीक। तो कार्यस्थल जो वातावरण होता है उसी के कारण व्यावसायिक बीमारियाँ उत्पन्न होती हैं। अब इकतीस नंबर का क्वेश्चन है कि प्रदूषण, रसायन और धुएँ में अधिक रहने से कौन सी बीमारी हो सकती है? तो देखिए अगर आप प्रदूषण में रह रहे हैं या रसायन या फिर धुएँ में रह रहे हैं तो आपका जो फेफड़ा है उसमें कैंसर हो सकता है, ठीक। तो प्रदूषण वाले जगह में रह रहे हैं या फिर रसायन या फिर धुएँ में अधिक रह रहे हैं तो आपको फेफड़ों का कैंसर हो सकता है। तो इसलिए जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि तंबाकू वम्बाकू खाने से क्या होता है और इसका बाद सिगरेट पीने से जो आपका धुआँ होता है, अगर वो जो पीते हैं तो उनके फेफड़े में कैंसर होने की संभावना रहती है। तो वही सब यहाँ पर है, प्रदूषण, रसायन और धुएँ में अगर अधिक रह रहे हैं तो आपको फेफड़ों का कैंसर हो सकता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है कि कार्यस्थल पर ऊंचा और लगातार शोर उत्पन्न कौन कर सकता है? तो देखिए कार्यस्थल पर ऊंचा और लगातार शोर उत्पन्न जो कर सकता है उससे कौन सी दुर्घटना होगी, यही आपको बताना है। जैसे कि यहाँ पर कहा कि कार्यस्थल पर अगर ऊंचा और लगातार शोर उत्पन्न हो रहा है तो आपको क्या हो सकती है, बहरेपन, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि अगर आपका शोरगुल ज़्यादा हो रहा है और ऊंचे ध्वनि में हो रही है तो हमारा जो कान है वह बहरा हो सकता है, ठीक, व्यक्ति बहरा हो सकता है। तो यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर 80 डेसिबल से 80 डेसिबल जो होता है हमारा, 80 डेसिबल से अगर ज़्यादा की ध्वनि होती है तो हमारे लिए खतरा बन सकती है, ठीक। ऊर्जा पिरामिड होता है, तो देखिए जो ऊर्जा पिरामिड जो होता है ये हमारा कैसा होता है, तो कह रहा है सदैव उल्टा, ये भी गलत है, कभी भी ऊपर की ओर नहीं, ये भी सदैव ऊपर की ओर, ये भी गलत है। तो देखिए जो है यहाँ पर हमारा सॉरी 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 यहाँ पर कह रहा है कि सदैव ऊपर की ओर, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाए। जो ऊर्जा पिरामिड होता है ये हमारा सदैव ऊपर की ओर होता है, ठीक। तो सदैव ऊपर की ओर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा तैंतीस का सी आंसर। कैसे होगा, तो देखिए पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा को एक खाद्य पिरामिड या ऊर्जा पिरामिड के रूप में दर्शाया जाता है। ऊर्जा पिरामिड सदैव ऊपर की ओर होता है, ठीक। ऊर्जा के प्रत्येक पोषण स्तर में 90% ऊर्जा का ह्रास होता है तथा 10% ऊर्जा ही अगले स्तर पर पहुंच पाती है। इस नियम का प्रतिपादन वर्ष 1942 में किसने किया था, तो लिंडेमान द्वारा किया गया था, इसलिए इसे लिंडेमान का 10% का नियम भी कहते हैं। तो यह ऊर्जा पिरामिड यहाँ पर सदा ऊपर की ओर होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर चौंतीस नंबर का क्वेश्चन है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा जैव रिजर्व वर्ल्ड नेटवर्क और बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल नहीं है? ठीक, तो देखिए यहाँ पे जो रिजर्व है यहाँ पर वर्ल्ड नेटवर्क और बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल नहीं है, वो है हमारा कार्बेट। ठीक, तो यहाँ पर देखिए वर्ल्ड नेटवर्क है, यहाँ पर ये आपको वर्ल्ड है, ठीक, ये आपको वर्ल्ड बना दीजिएगा। तो ये world network of biosphere reserve विश्व में बायोस्फीयर रिजर्व जगहों की लिस्ट तैयार करता है। भारत में कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। अब देखिए यहाँ पर है अगला कि क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है। तो देखिए जो क्योटो प्रोटोकॉल है यह आपका संबंध रखता है जलवायु परिवर्तन से। ठीक, तो 35 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्योटो प्रोटोकॉल जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। 36 नंबर क्वेश्चन है कि कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम अधिनियम निषेध और वातावरण और निवारण अधिनियम जो 2013 था वह 2013 वह किस अधिनियम की संख्या है? ठीक, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये होगा कि कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 का अधिनियम संख्या 14 है। ठीक, निम्नलिखित में मजदूरी में शामिल है। तो देखिए मजदूरी में क्या-क्या शामिल होता है। तो देखिए दोस्तों, मजदूरी में आपका यात्रा भत्ता भी आता है, पेंशन भी आता है और भविष्य निधि में दिया गया अभिदाय भी आता है। यहाँ पर आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब देखिए यहाँ पर अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम की किस अनुसूची व्यावसायिक रोगों की सूची का उल्लेख करती है? तो देखिए ये जो है आपका अनुसूची जो फर्स्ट है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ठीक, तो प्रति कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 की अनुसूची फर्स्ट में व्यावसायिक रोगों की सूची दी गई है। ठीक, देखिए 39 नंबर क्वेश्चन है कि कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 की किस धारा प्रतिकर की राशि निर्धारित करने का प्रावधान दिया गया है? तो जिस धारा के अंतर्गत ये दिया गया है वो हमारा है धारा नंबर 4। अब 40 नंबर क्वेश्चन है कि कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 कब लागू किया गया है? तो कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 ये जो लागू किया गया था यह किया गया था 31 अगस्त 1948 को। ठीक, तो राज्य कर्म कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 को अधिनियम जो है 31 अगस्त 1948 को केंद्र सरकार द्वारा लागू किया गया था। ठीक, अब देखिए यहाँ पर 41 नंबर क्वेश्चन है कि निगम द्वारा उस तारीख से जिसको अभिदाय शोध्य हो जाएगा तो कितनी अवधि के बाद कोई आदेश पारित नहीं किया जाएगा? तो ये होता है हमारा पाँच वर्ष। तो पाँच वर्ष यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि निगम द्वारा अभिदाय शोध्य होने की तिथि से पाँच वर्ष तक कोई आदेश पारित किया जा सकता है। यह धारा 45 ए के परंतुक में उपबंधित किया गया है। ठीक, तो ये 40 ए के उसमें है। कोई भी नियोजक कर्मचारी को उस कालावधि के दौरान पदच्युत नहीं करेगा। ठीक, तो देखिए कोई भी नियोजक कर्मचारी है तो उसके कालावधि के दौरान पदच्युत नहीं करेगा। कब? तो देखिए ये कब है कि जब वह बीमारी प्रसुविधा के दौरान हो और प्रसूति प्रसुविधा के दौरान हो। तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। तो यदि ये बीमारी और प्रसूति अगर इसके दौरान कोई कुछ घटना घटती है तो उसको पदच्युत नहीं किया जा सकता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है तिरालीस नंबर क्वेश्चन कि कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की कौन सी धारा कुछ नियोक्ताओं को भविष्य निधि खातों को बनाए रखने के लिए अधिकृत करने से संबंधित है। तो ये जो है आपका धारा 16 ए के अंतर्गत आता है। तिरालीस का ए, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा 16 ए नियोक्ताओं के भविष्य निधि खातों को बनाए रखने के लिए अधिकृत करने से संबंधित है। धारा 14 जो सशिस्त या दंड है, धारा 18 सद्भावनापूर्ण की गई कार्रवाई का संरक्षण है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा 15 किससे संबंधित है। तो कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की जो धारा 15 है यह संबंध रखता है हमारा मौजूदा भविष्य निधि से संबंधित विशेष प्रावधान से। तो चौवालीस का यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 45 नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षु अधिनियम में कुल कितनी धाराएँ तथा अध्याय हैं। देखिए शिक्षु अधिनियम में जो कुल धाराएँ की अगर हम बात करें तो जो कुल धाराएँ हैं वह है हमारे अड़तीस धाराएँ। तो अड़तीस धाराएँ हैं और अगर अध्याय की बात करें तो ये हमारा तीन अध्याय है। ठीक, तो धाराएँ कितनी हो गई अड़तीस, अध्याय कितने हैं तो तीन अध्याय हैं। तो पैंतालीस के यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि वह व्यक्ति जो किसी शिक्षुता संविदा के अंतर्गत अप्रेंटिस कर रहा है उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए वह व्यक्ति जो किसी शिक्षुता संविदा के अंतर्गत अप्रेंटिस कर रहा है तो उसे हम लोग बोलते हैं शिक्षु। तो यहाँ पर इसका छियालीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय शिक्षुता परिषद की स्थापना किसके द्वारा की जाएगी या की गई थी। तो देखिए केंद्रीय शिक्षुता परिषद की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो यह किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक, केंद्र सरकार यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कारखाना अधिनियम 1948 में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो देखिए कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस में जो कुल सूचियां हैं वह हैं तीन, तीन अनुसूची यहाँ पर दिया गया है। ठीक, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अब देखिए यहाँ पर है हमारा उनचास नंबर क्वेश्चन कि कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत बालक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने अपनी आयु का कितना वर्ष पूरा नहीं किया है, यानी कब तक किससे ज़्यादा के उम्र के लोग ही सिर्फ कारखानों में अपना जॉब कर सकते हैं, उससे कम वाले नहीं, तो ये आपको भी पता होगा। तो कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत बालक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने अपनी आयु का अगर क्या है कि पंद्रहवां वर्ष पूरा नहीं किया है तो वो नहीं कर सकता है। ठीक, तो यहाँ पर पंद्रहवां वर्ष आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो ये जैसे कि अगर कहीं कहीं आपका अप्रेंटिस भी अगर निकलता है ना तो कक्षा दस बेस पर, तो उसमें ये आपका कहा जाता है कि कम से कम आपका पंद्रह साल पूरा होना चाहिए। ठीक, तो पंद्रह साल आपको वहाँ पर माँगता है, तभी आप लोग कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत बालक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने अपनी आयु का वर्ष पूरा नहीं किया है, तो पंद्रहवां अगर वर्ष नहीं पूरा किया तो वो नहीं कर पाएगा अप्रेंटिस। ठीक, जैसे कि कभी-कभी वेल्डर का आ जाता है तो उस तरह से, तो मिनिमम कम से कम पंद्रह साल होना चाहिए पूरा। अब देखिए यहाँ पर पचास नंबर क्वेश्चन है कि कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत कुमार से निम्नलिखित व्यक्ति अभिप्रेत हैं। तो देखिए ये जो होता है ये आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा कि जिसने अपनी आयु का पंद्रहवां वर्ष पूरा कर लिया है किंतु अपना अठारहवां वर्ष पूरा नहीं किया है, ये होता है हमारा कुमार। कुमार जो लोग हैं ऐसे जो पंद्रह वर्ष से तो अधिक हैं लेकिन अट्ठारह वर्ष पूरा नहीं किए हैं, तो उन्नीस सौ अड़तालीस का जो कारखाना अधिनियम है ये कुमार से अभिप्रेत है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत कैलेंडर वर्ष से क्या तात्पर्य है। तो देखिए जो कैलेंडर वर्ष होता है इसका जो मेन तात्पर्य होता है ये रहता है कि एक जनवरी से प्रारंभ होने वाली बारह मास की कालावधि। ठीक, तो ये हमारा होता है कैलेंडर वर्ष। तो इक्यावन के यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। और यह धारा दो के ख के अनुसार कैलेंडर वर्ष से किसी वर्ष में जनवरी के प्रथम दिन से आरंभ होने वाली बारह माह की कालावधि होती है। ठीक, बावन नंबर क्वेश्चन है कि कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस की किस अनुसूची में ऐसे उद्योगों की सूची दी गई है जिसमें परिसंकट में प्रतिक्रियाएँ अंतर्विलित हैं, अंतर्वलित हैं। तो देखिए ये जो अनुसूची है ये अनुसूची आता है आपका अनुसूची फर्स्ट के अंतर्गत। ठीक, अनुसूची फर्स्ट कहता क्या है कि कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस की प्रथम अनुसूची में ऐसे उद्योगों की सूची दी गई है जिसमें परिसंकट में प्रक्रियाएँ अंतर्वलित हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि कामगार मुआवजा अधिनियम 1923, मातृत्व लाभ अधिनियम 1965 और कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस क्या है ये? तो देखिए ये है कि एक साथ लागू हो सकता है। तो ये जो तीनों नियम दिए गए हैं, जैसे कामगार मुआवजा अधिनियम 1923 और इसके बाद हमारा मातृत्व लाभ अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ और इसके बाद है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस, ये एक साथ लागू हो सकता है, ठीक। तो ये आपका एक साथ लागू हो सकता है। तिरपन का यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर चौवन नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस विधान के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने के लिए किसी अंशदान की आवश्यकता नहीं है? तो अंतर्गत लाभ प्राप्त करने के लिए किसी अंशदान की आवश्यकता नहीं है। यह है हमारा कि मातृत्व लाभ अधिनियम ये भी है और कर्मचारी मुआवजा अधिनियम ये भी है। तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और बी के तहत, ठीक। तो चौवन के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर कि मातृत्व लाभ अधिनियम 1965 एवं कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम जो है 1923 के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने के लिए किसी अंशदान की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक। तो ये हो गया मातृत्व लाभ अधिनियम कब दिया गया था? तो ये आया था आपको 1965 में आया था। और ये जो है आपका कर्मचारी मुआवजा अधिनियम जो है ये आपका 1923, ठीक, इसे आपको याद रखना है, ये अक्सर पूछ लेता है। अब देखिए यहाँ पर पचपन नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम का नाम हाल में ही बदला गया है? तो देखिए जिस अधिनियम का नाम बदला गया है वो कौन सा अधिनियम है? तो यहाँ पर आपका पचपन का करेक्ट आंसर हो जाएगा कामगार मुआवजा अधिनियम जो 1923 था, ये 1923 जो था कि कामगार मुआवजा अधिनियम 1923, इसका नाम बदल करके कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 कर दिया गया है, ठीक। कौन सा हो गया? कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम दो हज़ार उन्नीस सौ तेईस कर दिया गया, ठीक। तो कामगार मुआवजा अधिनियम आप क्या हो गया है? कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 हो गया है, ठीक। इसे आपको याद रखना है। तो यहाँ पर पचपन का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि इशिकावा एवं डेमिंग के बीच क्या संबंध है? तो इशिकावा एवं डेमिंग के बीच जो संबंध होता है यह है आपका गुरु और शिष्य का। तो छप्पन के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इशिकावा के अनुसार गुणवत्ता सुधार एक सतत प्रक्रिया है जो हमेशा एक कदम आगे जा सकती है। इशिकावा एवं डेमिंग दोनों ने ही गुणवत्ता वृत्त का उपयोग गुणवत्ता प्रबंधन प्रक्रियाओं में उपयुक्त उपकरण के रूप में किया और इशिकावा एवं डेमिंग के बीच गुरु शिष्य का संबंध था। तो इशिकावा और डेमिंग ये जो थे गुरु और शिष्य का संबंध था, ठीक। निम्नलिखित में से कौन से एक टी क्यू एम के अवयवों में शामिल नहीं है? तो देखिए टी क्यू एम के अवयवों में जो शामिल नहीं है, तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि टी ओ एम होता क्या है। तो ये होता है आपका टोटल क्वांटिटी मैनेजमेंट, ठीक।
टोटल क्वांटिटी मैनेजमेंट ये होता है आपका फुल फॉर्म टी क्यू एम का। तो इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नज़रबंदी शामिल नहीं होता है टी क्यू एम में। देखिए कुल गुणवत्ता प्रबंधन में जो अवयव होते हैं वह तो होता है आपका नेतृत्व होता है, ठीक, तो आपका नेतृत्व होता है और आपका संचार होता है और मापन होता है, ये तीनों होते हैं, नज़रबंदी नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पर हमारा अंठावन नंबर का क्वेश्चन है कि सामूहिक कार्य का एक फायदा क्या है। तो देखिए सामूहिक कार्य का जो फायदा होता है ये रहता है कि यह आंतरिक ग्राहक एवं आपूर्तिकर्ता के बीच की बाधाओं को समाप्त करता है, ठीक। तो यहाँ पर अंठावन का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैजन का तात्पर्य क्या है? तो देखिए कैजन का जो तात्पर्य होता है ये होता है सतत सुधार। सतत सुधार को हम लोग कैजन कहते हैं, ठीक। कैजन का तात्पर्य सतत सुधार से है। कैजन रणनीति कभी ना समाप्त होने वाला सुधार संबंधित प्रयास है जिसमें प्रबंधन एवं कार्यकर्ता सभी एक समान रूप से सम्मिलित होते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर साठ नंबर का क्वेश्चन है कि एस जी ए को और किस नाम से भी जाना जाता है। तो एस जी ए ये जो होता है इसका जो अन्य नाम होता है ये होता है हमारा क्वालिटी सर्किल। तो क्वालिटी सर्किल यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। एस जी ओ को क्वालिटी सर्किल के नाम से भी जाना जाता है। और जो एस जी ए है यह एक समान कार्य क्षेत्र के कर्मचारियों का एक समूह होता है, ठीक। अब देखिए बेहदी खलम, बेहंदी खलम क्या है? तो बेहंदी खलम किस राज्य का पारंपरिक नृत्य त्यौहार है? तो देखिए बेहंदी खलम जो होता है ये जिस राज्य का नृत्य त्यौहार है वह है मेघालय का। तो इकसठ के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। जो बेहंदी खलम है मेघालय का पारंपरिक लोक नृत्य है जो मुख्यतः वहाँ की जयंतीय जनजाति होती है उसके द्वारा ये मनाया जाता है और यह प्रतिवर्ष जुलाई महीना में बुआई के अवसर पर मनाया जाता है। गुजरात का जो देखिए है यहाँ पर गुजरात का जो मेन होता है मुख्य लोक नृत्य जो है वो हमारा गरबा है, ठीक। तो जो गरबा होता है हमारा गुजरात का है। अगर बात करें हम लोग छत्तीसगढ़ का तो यहाँ पर एक फेमस होता है हमारा कर्मा, ठीक। तो इसे आपको भी याद रखना है, ये अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। देखिए बासठ नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध कव्वाली गायक या गायिका थे? तो देखिए जो प्रसिद्ध कव्वाली गायक या गायिका थे ये है आपके कि नुसरत फतेह अली खान, यह क्या है कव्वाली गायक या गायिका थे, ठीक। तो नुसरत फतेह अली खान यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए, हम आपको ये भी बता दें कि इनके बहुत से आप गाने भी सुने होंगे, जैसे कि नुसरत फ़तेह अली जो खान थे, सूफी शैली के प्रसिद्ध कव्वाली गायक थे और इनका जो जन्म हुआ था पाकिस्तान के पंजाब प्रांत फैसलाबाद में हुआ था। और इनके द्वारा जो दिए हुए गाने थे, मेरे रस के कमर, आप सुने होंगे। तो ये है आपका गाना मेरे रस के कमर, दमादम मस्त कलंदर, और इसके बाद तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी और हिजाब को बेनकाब होना था, काफ़ी लोकप्रिय हुए थे इनके द्वारा जो गाया गया था, ठीक। अब देखिए यहाँ पर तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उन्नीस में गांधी जी ने सत्याग्रह के लिए आह्वान किया था, जिसके खिलाफ अंग्रेजों ने किस नाम का अधिनियम पारित किया था। तो देखिए उन्नीस सौ उन्नीस में गांधी जी ने सत्याग्रह के लिए जो आह्वान किया था, उसके खिलाफ अंग्रेजों ने जो एक्ट लागू किया था उसका नाम था रोलेट एक्ट, ठीक। तो 1919 में गांधी जी ने सत्याग्रह के लिए आह्वान किया था, जिसके खिलाफ अंग्रेजों ने रोलेट एक्ट नामक एक अधिनियम पारित किया था। गांधी जी की हत्या किसने की थी तो इसे हमें बताना नहीं है, आप लोगों को खुद पता होगा, नाथूराम गोडसे। अब देखिए यहाँ पर पैंसठ नंबर का क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ था? देखिए महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रारंभ किया गया था, यह प्रारंभ किया गया था 1942 में। तो 1942 ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 में किया था। तो 8 अगस्त 1942 यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर छियासठ नंबर क्वेश्चन है कि ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन कब किया गया था? तो देखिए जो ड्राफ्टिंग कमेटी थे इसका जो गठन किया गया था वह 26 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। तो ये हो गया, सॉरी 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। किसके अध्यक्षता में हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक प्रारूप समिति का गठन किया गया था, ठीक, उसी में ये हुआ था। हमारे देश में शिक्षा का अधिकार एक कौन सा अधिकार माना जाता है? तो देखिए हमारे देश में शिक्षा का जो अधिकार है यह हमारा एक मूलभूत अधिकार के अंतर्गत रखा गया है। यहाँ पर हमारा मूलभूत करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अड़सठ नंबर का क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री के सेवानिवृत्त होने की उम्र कितनी है? तो देखिए भारत के प्रधानमंत्री के सेवानिवृत्त होने की जो उम्र है वह कोई भी लिमिट नहीं है। तो अड़सठ का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि कोई भी लिमिट, कोई सीमा नहीं है, ठीक। तो किसी प्रकार की सीमा नहीं है प्रधानमंत्री के सेवानिवृत्त होने की। और यह संविधान के अनुच्छेद 75 में दिया गया भी है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति के बारे में, और इसमें कहा गया है कि अनुच्छेद 75 में कि प्रधानमंत्री के सेवानिवृत्त होने की कोई भी उम्र या सीमा नहीं है।
ठीक, वैसे हम आपको बता दें कि जो प्रधानमंत्री एवं उसके मंत्रिपरिषद का जो कार्यकाल होता है वह पाँच वर्ष का होता है, परंतु लोकसभा अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा कार्यकाल समाप्त होने से पूर्व मंत्रिपरिषद को हटा सकती है। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन सिक्सटी नाइन नंबर का, निम्नलिखित में से चीन का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर चीन का अगर राष्ट्रीय पक्षी की बात करें तो यहाँ पर है रेड क्राउन क्रेन, जिसका वैज्ञानिक नाम होता है। तो यहाँ पर जो है चीन का राष्ट्रीय पक्षी जो है लाल मुकुट वाली क्रेन है, ठीक। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और देखिए रेड क्राउन क्रेन यानी कि लाल मुकुट वाली जो क्रेन है, इसका जो वैज्ञानिक नाम होता है वह होता है ग्रूस जैपोनन्सिस, ठीक। और इसे हम लोग जापानी क्रेन भी कहते हैं। जैसे कि अब यहाँ पर है और सब आगे चलते हैं अब कि सत्तर नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायत प्रणाली विद्यमान है? तो देखिए जो पंचायत प्रणाली विद्यमान है यह आपका अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक। तो अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर सत्तर का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश के आधार पर त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था, ठीक। और इन्हें पंचायती राज का वास्तुकार माना जाता है। और देखिए ये जो कुछ भी विकल्प दिए गए हैं इसमें अरुणाचल प्रदेश में पंचायती राज प्रणाली पंचायत प्रणाली विद्यमान है, जबकि मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और अन्य विशेष क्षेत्रों में लागू नहीं होती है, ठीक। तो अरुणाचल प्रदेश में पंचायत प्रणाली विद्यमान है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, एच डी आई किन तीन क्षेत्रों में विकास का मापक है? तो एच डी आई जिन तीन क्षेत्रों के विकास का मापक है वो है हमारा कि स्वास्थ्य, शिक्षा और आमदनी। तो स्वास्थ्य, शिक्षा और आमदनी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत प्रत्येक उपभोक्ता के लिए न्यूनतम मासिक पेंशन कितना है? तो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत प्रत्येक उपभोक्ता के लिए जो न्यूनतम पेंशन मासिक पेंशन है वो है हमारा तीन हजार रुपये, ठीक। तो बहत्तर के यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय दूरसंचार नीति की घोषणा निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? तो देखिए राष्ट्रीय दूरसंचार नीति की जो घोषणा हुई थी यह घोषणा किया गया था 2012 में। तो राष्ट्रीय दूरसंचार नीति की जो घोषणा हुई 2012 में हुई थी। भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कौन सी थी? तो देखिए दोस्तों अगर आपको पंचवर्षीय योजना के बारे में जानना है तो इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो देखिए भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी ये अवधि था 2012 से लेकर 2017 तक, ठीक।
अब देखिए यहाँ पर है पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, संतुष्ट पोर्टल निम्नलिखित में से किस मंत्रालय से संबंध रखता है? देखिए जो संतुष्ट पोर्टल है यह जो संबंध रखता है यह रखता है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय से। तो पचहत्तर के यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। अब देखिए यहाँ पर है छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कि शक्ति पी प्रवाह आई और प्रतिरोध आर के बीच क्या संबंध होता है? तो आपको भी पता होगा कि ये जो संबंध होता है ये होता है आपका, आपको पता होगा कि एक फार्मूला होता है P equal to V into I, ठीक। अब देखिए यहाँ पर ऐसा हमें कुछ देखने को मिला नहीं, लेकिन हमें पता है अब आर मिलाना है तो और आई मिलाना है, तो हम v इक्वल टू हम लोग ये भी पढ़े कि v इक्वल टू होता है I into R, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग रख देंगे p इक्वल टू, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, v के जगह पे I R रखेंगे तो आई स्क्वायर इंटू आर हो जाएगा, तो P equal to I square into R यानी कि छिहत्तर का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक, P equal to I square R. या फिर आप यहीं पर देख लेंगे तो आपका एक और फार्मूला निकल कर आता है P equal to V square by R, ये भी आपको एक फार्मूला होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देखिए दूध में जो अम्ल पाया जाता है दोस्तों वो होता है हमारा लैक्टिक अम्ल। तो दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लैक्टिक अम्ल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, दूध में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। और देखिए जो लैक्टिक अम्ल होता है ये आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है और जिसका अणुसूत्र होता है C three H six O three होता है। और देखिए जो एस्कॉर्बिक अम्ल होता है यह खट्टे फलों में पाया जाता है और एस्कॉर्बिक अम्ल को हम लोग विटामिन सी के नाम से भी जानते हैं। अब अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन प्रोटीन का एक प्रमुख स्रोत है? दोस्तों यहाँ पर प्रोटीन का जो प्रमुख स्रोत है वो आपको बताना है। देखिए जो प्रोटीन जो मात्रा में पाया जाता है ज़्यादा वो है हमारा गेहूं, ठीक। सोयाबीन, चना, मांस, मछली, अंडा, दूध, ये सब प्रोटीन के अच्छे स्रोत होते हैं। दोस्तों यहाँ पर है कि प्रमुख, एक प्रमुख स्रोत नहीं है, तो प्रोटीन का जो प्रमुख स्रोत नहीं है वो है हमारा गेहूं। प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? तो सोयाबीन में प्रोटीन सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इसे आप लोग याद रखिएगा कि प्रोटीन में सब जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है वह सोयाबीन में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कितना पाया जाता है तो यह देखिए सोयाबीन में हमारा चालीस परसेंट प्रोटीन पाया जाता है, ठीक। गेहूँ में भी थोड़ा बहुत प्रोटीन पाया जाता है, किंतु इसकी मात्रा बहुत कम होती है। लगभग इसमें जो गेहूँ रहता है इसमें लगभग तीन से पाँच प्रतिशत तक इसमें पाया जाता है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में सोयाबीन में पाया जाता है, मछली में और चना में, और अंडा हो गया, दूध हो गया, इन सब में क्या होता है कि प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर देखिए ऑप्शन के हिसाब से अगर आप लोग देखेंगे कि कौन सा प्रोटीन सबसे ज़्यादा मात्रा में अगर पाया जाता है तो सोयाबीन होता है, ठीक। सोयाबीन, मछली और चना में होता है, लेकिन गेहूँ में बहुत कम मात्रा में होता है, ठीक। तो यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा गेहूँ वाला, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया था कि कौन सा स्रोत नहीं है, तो जो स्रोत नहीं है वो है हमारा गेहूँ वाला, प्रमुख स्रोत नहीं है प्रोटीन का। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि एक गैंडे के सींग और मानव बाल में मौजूद संरचनात्मक प्रोटीन का नाम क्या है? तो देखिए एक गैंडे के सींग और मानव बाल में जो मौजूद संरचनात्मक प्रोटीन है ये जो होते हैं ये रहते हैं कैरोटीन। तो केराटिन या कैरोटीन जो कुछ भी आप इसे पढ़ते हो, तो यहाँ पर 79 का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि मानव भोज का जो मुख्य अवयव प्रोटीन होते हैं, अमीनो अम्ल कई तरह के प्रोटीन का निर्माण करते हैं। कैरोटीन जो होता है आपका बालों में, नाखूनों में, खुर में, सींग में और त्वचा में उपस्थित होता है, तथा मायोसिन जो होता है यह मांसपेशियों में उपस्थित होता है, ठीक। अब देखिए अस्सी नंबर क्वेश्चन है, गति का कौन सा समीकरण सही है? तो देखिए गति का जो समीकरण सही है, एक सही समीकरण है, तो एक जो सही समीकरण है तो देखिए आपका ये जो है आपका v equal to U plus A T रहता तब आपका सही हो जाता, लेकिन यहाँ पर एक ए टी स्क्वायर कर दिया है, तो अगर ये ये ना रहता तब आपका ये सही होता, तो यहाँ पर टी स्क्वायर दे दिया तो पहला गलत हो गया। V square equal to U square plus two A A S, ये आपका सही दिया है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो अस्सी का यहाँ पर sorry V square equal to, ये यहाँ पर देखिए हमसे मिस्टेक हो गया, यहाँ पर ये रहता है V square equal to U square plus two A S होता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस पर, ये हो जाएगा। ये पहला वाला हमारा क्या होता है, v equal to U plus A T होता है, ठीक, तो ये हो गया। और यहाँ पर दिया गया है कि एस वाला अगर इसको हम पक्षांतर करेंगे तो एस इक्वल टू क्या आएगा हमारा, v minus U by two into T, तो ये भी हमारा नहीं होता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमारा ना तो सी वाला होगा, ना तो डी वाला, ना तो ए वाला, तो यहाँ पर बी वाला होगा हमारा ऑप्शन, ठीक। तो यहाँ पर बी वाला होगा, कैसे होगा आइए हम आप लोगों को बताते हैं। तो इसे हम थोड़ा मिटा दें।
तो यहाँ पर देखिए कैसे होगा। अब देखिए यहाँ पर ये जो फार्मूला दिया गया है S two S equal to two U T plus A T, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो टू एस है इसको दो से भाग दे दीजिए। तो देखिए यहाँ पर two S equal to two U T plus A T square है, इसमें क्या करिए सभी को दो से भाग दे दीजिए। तो दोनों तरफ भाग देंगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर दो से दो कट जाएगा, यहाँ से ये आपका दो से दो कट जाएगा, तो यहाँ पर हमारा फार्मूला क्या है, S equal to U T plus half A T square हो जाएगा। यानी कि जो हमारा गति का दूसरा समीकरण है वो हमारा आ जाएगा। तो अस्सी का यहाँ पर बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये वाला तो आपका नहीं होगा, आपको पता चल गया। ये हो वी इक्वल टू रहता है यू प्लस ए टी रहता है, यहाँ पर स्क्वायर आ गया है इसलिए ये गलत हो गया। और यहाँ पर ये जो इक्वल दिया है आपका, अगर यहाँ पर प्लस रहता और यहाँ पर इक्वल रहता तो ये हमारा सही हो जाता है ये भी, ठीक। इसलिए यहाँ पर हमारा बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, ये हमारा बी वाला सही दिया है। अब देखिए यहाँ पर है कि इसको सॉल्व करना है, जो इक्वेशन दिया गया है इस इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर कह रहा है कि इसका मान क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर चार सत्ते अट्ठाईस एक उनतीस, यानी कि हो जाएगा हमारा उनतीस बटा चार। तो ये हो गया हमारा twenty nine by four plus हो गया। इसके बाद यहाँ पर सिक्स आ जाएगा आपका, तो ये हमारा सिक्स हो गया प्लस। अब देखिए ये फाइव आएगा, छोटा कोष्टक हम लोग सॉल्व करेंगे। अब माइनस, अब देखिए आठ भागा चार है तो इसको हम लोग जब भाग देंगे तो हमारा क्या आएगा दो, आठ बटा चार करेंगे तो हमारा दो आएगा, फिर माइनस वन है, इसका हमारा ब्रैकेट बंद। अब देखिए हमारा ट्वेंटी नाइन बाई फोर हो जाएगा प्लस। अब देखिए हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये देखो, देखिए यहाँ पर जो है हमारा ये पाँच में से दो जाएगा तो कितना बचेगा हमारा तीन बचेगा। तीन जो आएगा हमारा, इसको जब सॉल्व करेंगे तीन, तो यानी कि छः और इसके बाद यहाँ पर तीन, ये मिला के नौ हो जाएगा, उसमें से हम लोग माइनस एक घटा देंगे तो नौ में से एक जाएगा हमारा कितना बचेगा आठ बचेगा, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा हमारा आठ, ठीक। अभी हो जाएगा हमारा सॉल्व करने के लिए तो twenty nine by four plus eight, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आएगा ट्वेंटी नाइन हो जाएगा और चार आठ ये प्लस हो जाएगा, इसके बाद आठ गुणे चार बटे चार हो जाएगा। तो इसको जब हम लोग पूरा टोटल सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तो देखिए चार ट्वेंटी नाइन हो जाएगा प्लस आठ चौक बत्तीस बटा चार, तो ये हो जाएगा। अब हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बत्तीस और उनतीस, ये हो जाएगा हमारा इकसठ, इकसठ बटे चार। ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, ये वाला यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर ये वाला हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। अब चलिए हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है, यदि यक्स वाई से तीस प्रतिशत कम है तथा वाई जेड से पचास प्रतिशत कम है तो वाई जेड से कितना प्रतिशत कम है, यही आपको बताना है। तो यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं इसको, तो इसे हम थोड़ा मिटा दें। तो अब देखिए यहाँ पर आपका क्या होगा कि एक्स वाई से तीस प्रतिशत कम है, तो हम लोग इसका मान रखेंगे। जैसे कि यहाँ पर है ये वाला, जैसे कि हम कोई अंक यहाँ पर मान ले रहे हैं एक्स वाई और जेड, ये तीन अंक हैं हमारे। इसमें से कहा गया है कि जो एक्स है वाई से तीस प्रतिशत कम है, ठीक, तो वाई को हम लोग क्या मान लेते हैं, हंड्रेड मान लेते हैं, ठीक, तो वाई को हम लोग हंड्रेड मान लेते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे तो जे एक्स आना चाहिए, जब तीस परसेंट कम है एक्स वाला तो हमारा कितना आएगा, सत्तर। तो देख सकते हैं यहाँ पर कि जो हमारा वाई है अगर हंड्रेड है तो तीस परसेंट हमारा एक्स कम है तो ये हमारा सत्तर हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर कहा गया है तथा जेड एक्स से पचास पचास प्रतिशत कम है, तो जो जेड है एक्स से पचास प्रतिशत, तो एक्स हमारा क्या हो जाए सत्तर है, तो इसका पचास परसेंट यानी कि आधा, तो सत्तर का आधा हमारा कितना होगा, पैंतीस होगा। तो हमारा जेड वाला कितना आ गया, ये हमारा पैंतीस आ गया, ठीक। तो एक्स का मान हमारा सत्तर, वाई का मान सौ, जेड का मान हमारा पैंतीस आ गया। अब कह रहा है कि जेड वाई से कितना प्रतिशत कम है, तो देखिए वाई, वाई हमारा कितना है, वाई का मान है हमारा हंड्रेड, जेड का मान है हमारा पैंतीस। तो अब सोचिए यहाँ पर कितना प्रतिशत है, तो अगर y का मान दस है, z का मान पैंतीस है, तो z कितना प्रतिशत कम है। तो इसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका डिफरेंस निकालेंगे, दोनों का डिफरेंस कितना है, y माइनस जेड, तो y माइनस जेड यानी कि सौ माइनस पैंतीस कितने में है, तो ये किसका है यहाँ पर निकाल रहे हैं हम लोग, जेड वाई से कितना प्रतिशत कम है, तो y के सापेक्ष हमें निकालना है, तो y के सापेक्ष यहाँ पर कितना मान दिया है, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा हंड्रेड, क्योंकि y का मान हमारा हंड्रेड है। परसेंटेज निकालना है तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, सौ का गुणा कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पर सौ से ये हमारा सौ कट जाएगा, सौ में से पैंतीस जाएगा तो हमारा सिक्सटी फाइव करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन, अब इसे हम मिटा देते हैं क्योंकि अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर आने वाला। तो यहाँ पर अब आप लोग देख सकते हैं तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि इसका औसत अगर ये जो संख्याएँ दी गई हैं तेईस, सत्ताईस, उनतीस, छत्तीस, सैंतालीस और एक संख्या हमारा एक्स, इसका औसत अगर पैंतीस है तो एक्स का मान क्या होगा? तो देखिए औसत निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जितनी भी संख्याएँ दी रहती हैं उसका हम लोग योग करते हैं, बटे हम लोग उसका नंबर ऑफ से भाग दे देते हैं। तो इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी कि सबका योग करेंगे बटे छः इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा पैंतीस। तो यहाँ पर देखिए तेईस, सत्ताईस, उनतीस, छत्तीस और सैंतालीस, ये सब का अगर हम लोग योग करेंगे तो आएगा हमारा एक सौ बासठ। तो एक सौ बासठ ये आ जाएगा, प्लस क्या आएगा यक्स आएगा, बटे छः इक्वल टू कितना हो जाएगा ये पैंतीस हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर अब आप लोग देखेंगे तो एक सौ बासठ प्लस यक्स, इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो एक सौ बासठ प्लस एक्स इक्वल टू छः गुणे और पैंतीस करेंगे तो छः गुणे पैंतीस अगर हम लोग करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा दो सौ दस आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर यक्स का मान अगर हम लोग निकालेंगे तो यक्स का मान कितना हो जाएगा एक सौ बासठ, यहाँ पर आएगा हमारा दो सौ दस माइनस एक सौ बासठ। अब यहाँ पर देखिए दो सौ दस में से एक सौ बासठ अगर हम लोग निकालेंगे तो हमारा फोर्टी एट आ जाएगा, correct answer option number C. अब देखिए यहाँ पर है चौरासी नंबर क्वेश्चन कि ग्यारह अठासी एक का वर्गमूल कितना होगा। तो देखिए ग्यारह अठासी एक का जो वर्गमूल आएगा ये आएगा हमारा एक सौ नौ आएगा। ठीक, इसे आप लोग करके देख सकते हैं गुणा, क्योंकि यहाँ पर देखिए आपका आ जाएगा, गुणा करके देख लीजिएगा। पचासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है? देखिए जो भिन्न सबसे बड़ी है वही आपको बताना है। तो देखिए आठ बटा उन्नीस, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये लगभग आएगा जीरो दशमलव चार दो के आसपास, चार दो एक के आसपास आएगा। अब नौ बटा बाईस जो है इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा लगभग जीरो दशमलव चार नौ, जीरो दशमलव चार जीरो नौ के आसपास। और जो बीस बटा तेईस है इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये जीरो दशमलव चार तीन के आसपास आएगा। और जो हमारा ये लास्ट वाला है ग्यारह बटा चौबीस, ये इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये लगभग जीरो दशमलव चार पाँच आठ इतना आएगा। तो इसमें सबसे बड़ी भिन्न की बात किया था तो सबसे बड़ी भिन्न आपको कौन सा दिख रहा है यहाँ पर, तो पचासी के यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो मान निकल कर आया है ये निकल कर आया है जीरो दशमलव जीरो चार पाँच आठ।
अब देखिए यहाँ पर छियासी नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो उल्लू बनाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो उल्लू बनाना मुहावरे का जो अर्थ है, ये अर्थ है आपका मूर्ख बनाना। कहते हैं ना दिया तुम वो देखो इनको उल्लू बना दिए, मतलब इनको मूर्ख बना दिए। उल्लू बनाना मुहावरे का अर्थ होता है कि मूर्ख बनाना। अब देखिए यहाँ पर सतासी नंबर क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। तो उत्कृष्ट का विलोम क्या होगा? तो देखिए उत्कृष्ट का विलोम जो होगा वह निकृष्ट होगा। उत्कृष्ट का निकृष्ट, इसका विलोम हो जाएगा। ठीक, कृष्ण का जो होता है ये हमारा शुक्ल होता है। कृष्ण का शुक्ल, कृष्ण का शुक्ल होता है। कष्ट का जो दो होता है वो हमारा विलोम सुख होता है। अब देखिए अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो देखिए पर्यायवाची शब्द का जो चयन है इसको अगर आपको करना है तो यहाँ पर देखिए अर्जुन का जो पर्यायवाची होता है वो होता है धनंजय। ठीक, 89 नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्यांशों के लिए एक शब्द चुनिए जो भूमि उपजाऊ ना हो। देखिए जो भूमि उपजाऊ ना हो उस भूमि को हम लोग बोलते हैं बंजर भूमि। ठीक, तो जो भूमि उपजाऊ ना हो उसे हम लोग बंजर बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर नब्बे नंबर क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। आकर्षक, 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 यहाँ पर देखिए तीन चार तरीके से लिखा गया है। तो आकर्षक आपको पता होगा ऐसे ही जो ऑप्शन नंबर ए दिख रहा है ऐसे ही लिखा जाता है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन रसमंजरी नामक संस्कृत ग्रंथ के रचनाकार थे? तो रसमंजरी जो संस्कृत ग्रंथ है इसके जो रचनाकार हैं यानी कि जो लेखक हैं वो कौन से हैं? तो देखिए इसके जो लेखक हैं वो हैं भानुदत्त। तो भानुदत्त यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। भानुदत्त जो लिखे थे रसमंजरी लिखे थे। ठीक, बाकी यहाँ पर हम आपको और बताते हैं जो कमंडक है ये लिखे गए थे कामंदकीय नीतिसार के द्वारा लिखा गया था। और जो भारवी है यह किरातार्जुनीयम के द्वारा लिखा गया था। और जो ये हो गया हमारा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर बानवे नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा होता है? तो देखिए भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार की बात किया गया है यहाँ पर, तो भारत का सर्वोच्च जो नागरिक पुरस्कार होता है वो होता है भारत रत्न। ठीक, ये हो गया कि भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। भारत रत्न सम्मान उन्नीस सौ चौवन ईस्वी से दिया जाता है, ठीक। यह सम्मान असाधारण राष्ट्रीय सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। इन सेवाओं में जो होता है कला, साहित्य, सार्वजनिक सेवा और खेल शामिल होते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्र संघ का गठन किसके, किस युद्ध के अंत में किया गया था? तो राष्ट्र संघ का गठन जिस युद्ध के अंतर्गत किया गया था वह था विश्व युद्ध, जो प्रथम हुआ था, प्रथम विश्व युद्ध के अंतर्गत किया गया था। तो जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ उसी के बाद आपका संयुक्त राष्ट्र यहाँ पर जो राष्ट्र संघ की गठन की गई थी जब ये प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ, ठीक। तो अमेरिका के जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे उस समय वुडरो विल्सन, उन्हीं की पहल पर 1919 जो प्रथम विश्व युद्ध के बाद के समय में राष्ट्र संघ की स्थापना एवं भावी महायुद्धों को टालने के लिए और युद्ध से होने वाले आर्थिक नुकसान एवं भीषण नरसंहार को रोकने के उद्देश्य से किए थे। और इसके संस्थापक सदस्यों की संख्या लगभग बयालीस थी उस समय, ठीक। अब देखिए यहाँ पर चौरानवे नंबर क्वेश्चन है कि 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था? तो देखिए 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का जो आयोजन किया गया था वह किया गया था आपका कनाडा में, ठीक। तो कनाडा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौरानवे का ए। अब देखिए यहाँ पर पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कि बगदाद की राजधानी क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो बगदाद की राजधानी है वह इराक है। बगदाद का इराक जो राजधानी है, बगदाद इराक की राजधानी है। थाईलैंड जो है यह आपका है बैंकॉक का, ठीक। तो बैंकॉक का है यह थाईलैंड। चीन का क्या है? बीजिंग, ठीक। रूस का क्या है? तो रूस का देखिए क्या है यहाँ पर, तो मास्को है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर छियानवे नंबर क्वेश्चन है, बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित किस सीमा के अंतर्गत आता है? तो बुंदेलखंड नामक क्षेत्र जो जिस सीमा के अंतर्गत आता है वह आता है आपका उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सीमा के अंतर्गत आता है बुंदेलखंड। तो छियानवे के यहाँ पर आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश राज्य के सर्वाधिक ग्यारह जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है, जिसमें आपके हैं इटावा, जालौन, झांसी, आगरा, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र। और ये क्षेत्र जो हैं यह उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड नामक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। देखिए संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो देखिए जो रूमी दरवाजा है यह आपका लखनऊ में स्थित है, ठीक, अब देखिए तुर्किश गेटवे के उपनाम से जो प्रसिद्ध रूमी दरवाजा है यह उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में स्थित है। इसका जो निर्माण हुआ था अकाल राहत प्रोजेक्ट के अंतर्गत नवाब आसफ उद्दौला ने सत्रह सौ छियासी ईस्वी में करवाया था ताकि अकाल के दौरान लोगों को रोजगार मिल सके। ठीक, अंठानवे नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के चरकुला नृत्य में महिला अपने सिर पर क्या रखकर नृत्य करती हैं? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर चरकुला नृत्य जो होता है इसमें जो महिलाएं होती हैं ये अपने सर पर क्या करती हैं कि तेल का दीपक रख के नृत्य करती हैं। तो चरकुला नृत्य में क्या होता है कि जो उत्तर प्रदेश के यहाँ पर ये नृत्य है इसमें महिलाएं अपने सिर पर दीपक या तेल का जो दीपक रहता है उसको रखकर नृत्य करती हैं। तो अंठानवे के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि देखिए ये आपका क्या है, प्रीवियस ईयर का जो पेपर था उसी से रिलेटेड है, इसमें उठाया गया था। यहाँ पर है कि श्री अखिलेश यादव ने नेतृत्व में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पत्रकारों की मदद एवं सहायता हेतु किस हेल्पलाइन नंबर को प्रारंभ किया गया था। ठीक, तो ये जो प्रारंभ किया गया था ये था आपका 1880। अब देखिए यहाँ पर है उत्तर प्रदेश में निवेश और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए नई उत्तर प्रदेश सिविल डट डट संवर्धन नीति 2017 पेश की गई है। नीति राज्य में पर्यटन को भी बढ़ावा देगी। तो किस पर बढ़ावा दिया गया है ये? यह आपका विमानन के लिए। ठीक, तो ये हो गया आपको UP triple S C I T I instructor का ये हमारा दूसरा प्रैक्टिस सेट। बाकी और भी प्रैक्टिस सेट हम आपके लिए लाएंगे। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और जहाँ तक हो आप लोग इस क्लास को ज़रूर सपोर्ट करें, क्योंकि इसके लिए हम काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। तो आप लोगों को भी ये होना चाहिए कि आप लोग भी इसे शेयर करें और बहुत से लोग इसे देखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.